हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? Good morning to all of you. बच्चों आज हम लोग फिर क्लास स्टार्ट करते हैं। क्लास इलेवेंथ की chemistry का चैप्टर फर्स्ट आज हम लोग देखेंगे, पार्ट टेंथ आज हमें पढ़ना है। चैप्टर फर्स्ट मो, मोल कॉन्सेप्ट, या इसी को बोलते हैं बच्चों some basic concept of chemistry. Some basic concept of chemistry में पिछले क्लास में हम लोग पढ़े थे law of chemical combination. Law of chemical combination में दो वीडियो है, तो आप दोनों वीडियो को अच्छे से देख लीजिए। और आज का क्लास बहुत ही इम्पॉर्टेंट है बच्चों, क्योंकि यहाँ से थोड़ा सा mole concept, atomic mass, molecular mass, ये सारे कॉन्सेप्ट स्टार्ट होंगे। और आपके एग्जाम में, चाहे आप बोर्ड का एग्जाम देते हो, स्कूल का, चाहे आप नीट या जेई का प्रिपरेशन कर रहे हो, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। और यहाँ से इस चैप्टर का इम्पोर्टेंस बढ़ जाएगा, क्योंकि यहाँ से न्यूमेरिकल और कंसेप्ट बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, हमेशा एग्जाम में आता रहता है। तो बच्चों हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज आपको पढ़ाएँगे, गुड मॉर्निंग राजेश आ चुके हैं इस समय लाइव क्लास में। आज बच्चों हम लोग स्टार्ट करेंगे एटॉमिक, डाल्टन एटॉमिक थ्योरी। तो डाल्टन एटॉमिक थ्योरी वैसे तो इम्पोर्टेंट नहीं है, बहुत पिछले, बहुत काफ़ी समय पहले जॉन डाल्टन ने मैटर के बारे में, एटम के बारे में इन्होंने कुछ कॉन्सेप्ट दिया। और जॉन डाल्टन से पहले एक ऋषि हुआ करते थे जिनका नाम था महर्षि कणाद। महर्षि जी जो है पहले से ही ये बता चुके थे कि जो मैटर होता है, जो पदार्थ होता है, पदार्थ का सबसे जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स या कण होगा वो एटम होगा या परमाणु होगा। वो उन्होंने हिंदी में बोल दिया। हिंदी में बोला कि किसी भी पदार्थ का जो सबसे छोटी इकाई होगा उसे परमाणु बोलते हैं। उन्हीं के हिंदी के स्टेटमेंट को जॉन डाल्टन ने उसको इंग्लिश में कन्वर्ट करके बोल दिया कि किसी भी मैटर का जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स होगा वो एटम बोला जाता है। अब महर्षि कणाद के पास कोई मतलब ऑथेंटिक प्रूफ नहीं था, वो कहीं लिखे नहीं थे जिससे जो है उसको कंटिन्यू वे में सब लोग जान सकें। लेकिन जॉन डाल्टन ने पूरा अपना लेबोरेटरी टाइप का पूरा लिख दिया सिस्टमेटिक वे में, तो सारे लोग जानने लगे कि जॉन डाल्टन ने ही एटम के बारे में सबसे पहले अपना जो है कॉन्सेप्ट रखा। तो बच्चों आज हम स्टार्ट करते हैं Dalton atomic theory. Dalton atomic theory heading आप लोग लिखिएगा और नोट्स भी थोड़ा बहुत पॉइंट करके आप लिखते रहिए क्योंकि नोट्स इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट हेडिंग आप लिखेंगे डाल्टन Dalton's atomic, atomic theory, Dalton's atomic theory, Dalton atomic theory. देखिए बच्चों, सबसे पहले जॉन डाल्टन ने इस थ्योरी को 1803 टू 1808 में इसको प्रपोज किया। जॉन डाल्टन ने इस थ्योरी को 1803 से 1808 में इसको प्रपोज किया और इन्होंने कहा according to this theory atom is a smallest particle, atom is a smallest, smallest particles, atom सबसे छोटा पार्टिकल्स है, smallest particles which can, which can not, which can not divide, इसको डिवाइड नहीं किया जा सकता, which can not be divided, divided into, into small particles, मतलब एटम को और छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड नहीं किया जा सकता है। मतलब कोई भी अगर, अगर मैटर है उसको आप छोटे-छोटे पार्ट में अगर कट करते हो तो जो सबसे छोटा पार्टिकल्स होगा उसे आप बोलेंगे एटम, और एटम को अब उसके बाद डिवाइड नहीं किया जा सकता है। फिर भी बाद में जो है और साइंटिस्ट आए जिससे ये भी पता चला कि एटम के अंदर electron, proton, neutron, positron, meson, pi meson सारे पार्टिकल्स और होते हैं। तो वो तो धीरे-धीरे पता चलेगा, ये थोड़ा हिस्ट्री बहुत स्टार्टिंग का ये थ्योरी है। तो अगला पॉइंट बच्चों आप लिखिएगा, इन्होंने ये भी कहा कि किसी एलिमेंट का जो एटम होगा, किसी भी एलिमेंट के जितने सारे एटम होंगे सबकी प्रॉपर्टी सेम होगा, लेकिन अगर डिफरेंट एलिमेंट का एटम होगा तो उसकी प्रॉपर्टी डिफरेंट हो जाएगी। तो अगला पॉइंट आप लिख सकते हैं, all the atom of element, all the atom of element, all the atom of element are identical, are identical, they have, they have same, they have same mass and size है। इसका मास और साइज जो है सेम होता है। जैसे कोई भी एलिमेंट अगर है उसमें जितने एटम होंगे सबका मास और साइज सब सेम होता है, मतलब वो उसका प्रॉपर्टी जो होगा वो आइडेंटिकल होगा। देव मिश्रा आ चुके हैं, हेलो एवरीवन, कंसंट्रेट होकर के पूरा वीडियो देखिए। देखिए नेक्स्ट पॉइंट, अगर डिफरेंट एलिमेंट ले लिया जाए, एटम ऑफ डिफरेंट एलिमेंट, अगला पॉइंट बच्चों लिखिएगा, atom of different element, atom of different element have different, have different property, have different property. Different property means क्या होगा, दैट इज एटॉमिक मास की बात आप कर सकते हो, एटॉमिक मास या एटॉमिक साइज, इन सब की प्रॉपर्टी अलग-अलग हो जाती है। तो ये सारे पॉइंट जॉन डाल्टन के हैं। जॉन डाल्टन ने ये अपना कॉन्सेप्ट रखा एटम के बारे में, उन्होंने बताया कि एटम किसी भी मैटर का सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स होगा, उसको अगेन डिवाइड नहीं किया जा सकता है। फिर उन्होंने कहा कि किसी भी एलिमेंट में जितने एटम होंगे उनकी प्रॉपर्टी भी सेम होगा। फिर उन्होंने अगला पॉइंट बोला कि डिफरेंट एलिमेंट के जो एटम होंगे उनकी प्रॉपर्टी भी होगा। अब देखिए, ये भी इसने बोला कि मैं एटम को ना तो क्रिएट किया जा सकता है ना तो डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। और ये तो आपको पता ही है मैटर के बारे में, उन्होंने मैटर एटम है तो एटम के बारे में ये स्टेटमेंट बोला जा सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात उन्होंने और बोला एक स्टेटमेंट किस किसी भी पार्टिकल्स का जो पार्टिकल्स जो सबसे स्मॉलेस्ट होगा वो एटम होगा, और किसी भी केमिकल रिएक्शन में जो सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स पार्टिसिपेट करेगा वो एटम ही पार्टिसिपेट करेगा। तो लिखिएगा it is, it is smallest, it is smallest particles, it is smallest particles which, which can, which can take part in, take part in chemical reaction, जो केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है। मतलब एटम सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स होता है बच्चों, जो किसी भी केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है। तो ये सारा स्टेटमेंट जॉन डाल्टन साहब ने कहा और एटम के बारे में इन्होंने बताया। इनका लिमिटेशन ड्रॉबैक भी है, मतलब उस समय उतना डिटेल में जो है ऑब्जर्वेशन या एक्सपेरिमेंट नहीं हो पाया था, तो लिमिटेशन इसका है। लिमिटेशन, लिमिटेशन बच्चों है, क्या लिमिटेशन है? फर्स्ट पॉइंट कि जो लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन हम लोग पढ़े हैं, ये जो डाल्टन एटॉमिक थ्योरी जो ये नहीं एक्सप्लेन कर पाती है कि क्यों एटम एटम आपस में कंबाइंड होते हैं, मतलब क्यों दो एटम आपस में कंबाइंड होकर के कंपाउंड या मॉलिक्यूल बनाते हैं। तो आप लिखेंगे it does not, it does not explain, it does not explain the cause of, cause of chemical, Cause of chemical combination, cause of chemical combination मतलब जॉन डाल्टन ये नहीं बता पाए कि क्यों केमिकल कॉम्बिनेशन होता है, मतलब क्यों एटम एटम आपस में कंबाइंड हो करके और कंपाउंड बनाते हैं। तो ये उनके पास कोई एक्सप्लेनेशन इसका नहीं था। और क्या नहीं बता पाता है, जैसे आइसोटोप हुआ, आइसोबार हुआ, तो जॉन डाल्टन की जो थ्योरी है, एटॉमिक थ्योरी है, आइसोटोप और एंड आइसोबार के बारे में कोई आइडिया नहीं दे पाती है। तो it does not, it does not, it does not explain, explain about, explain या give idea about, explain about isotope and isobar. Isotope and isobar के बारे में कोई एक्सप्लेनेशन इनके पास नहीं था, कोई आइडिया ये दे नहीं पाए थे। एंड थर्ड लिमिटेशन आप बच्चों ये कह सकते हो कि क्यों आपस में एटम कंबाइंड होते हैं, मतलब ये जैसे कोई भी एलिमेंट आपस में कंबाइंड क्यों हो रहे हैं, और किसी, और ये भी इन्होंने नहीं बता पाए कि क्यों से एक ही एलिमेंट के सारे एटम की प्रॉपर्टी सेम है जबकि डिफरेंट एलिमेंट की प्रॉपर्टी डिफरेंट होता है। इसका भी रीजन इन्होंने नहीं बता पाया। न्यूमेरिकल बाबू अभी स्टार्ट हो रहा है, देव मिश्रा अभी जस्ट स्टार्ट हो रहा है। डाल्टन एटॉमिक थ्योरी थोड़ा थ्योरेटिकल है, अभी न्यूमेरिकल स्टार्ट हो जाएगा कॉन्सेप्ट पर। देखो अगला point, it does not, it does not explain, it does not explain why atom, atom of different, atom of different element, atom of different element so, so different, so different property, so different properties like atomic mass, size, ये सब अलग-अलग प्रॉपर्टी आखिर में क्यों शो करते हैं डिफरेंट एलिमेंट के एटम, तो इनके पास कोई आइडिया इसका नहीं था। तो ये रहा बच्चों theoretical explanation of John Dalton atomic theory. और बहुत ही रेयर केस में ये कभी आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आता नहीं है, फिर भी नॉलेज बेस आपको पता होना चाहिए। अगला कॉन्सेप्ट जो बच्चों हम बताने जा रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर देखा जाए तो फर्स्ट चैप्टर का स्टार्टिंग यहीं से होता है। ये कंसेप्चुअल जो है यहाँ से न्यूमेरिकल, और ये जो अभी स्टार्ट होने जा रहा है बच्चों, ये हमेशा पूरी chemistry में ये कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व हो जाएगा, तो आपको आगे बहुत ही कंसंट्रेट होकर के समझना होगा।
ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट हेडिंग है, नेक्स्ट हेडिंग बच्चों है एटॉमिक मास या एटॉमिक वेट। अगला हेडिंग बहुत इंपॉर्टेंट, इस चैप्टर का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है एटॉमिक मास या एटॉमिक वेट। हमने स्टार्टिंग में ही यूनिट कन्वर्जन में आपको बताया था एटॉमिक वेट और एटॉमिक मास में डिफरेंस होता है, लेकिन chemistry में एटॉमिक वेट और एटॉमिक मास आप सेम ले सकते हो, कोई डिफरेंस नहीं है। तो अगला हेडिंग बच्चों मैं लिखूंगा एटॉमिक मास, या इसी को chemistry में एटॉमिक वेट भी बोलते हैं, दोनों सेम है, लेकिन फिजिक्स में मास और वेट में डिफरेंस आपको मिलेगा। ठीक है, अब एटॉमिक मास होता क्या है समझिए। जैसे एटम, एटॉमिक मास, एटम का मास, अगर मान लेते हैं एटम अब इतना स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स है कि उसका वेट करना साइंटिस्ट के लिए इतना मतलब आसान काम नहीं है। मतलब किसी भी एटम को अगर वेट किया जाए, एक तो बहुत ही स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स, वो आप नेक्ड आई से देख ही नहीं पाओगे, इतना छोटा एटम होता है। तो क्या उसका वेट करना इतना आसान है? नहीं। तो इसलिए साइंटिस्ट लोगों ने ऐसा दिमाग लगाया कि अगर किसी एक पार्टिकुलर एटम का वेट हम कर लें तो उससे अगर किसी एक एटम का वेट अगर हमें पता चल जाए तो उस एटम के वेट से हम किसी अदर एटम के वेट को कंपेयर करके उस एटम की वेट हम निकाल सकते हैं। जैसे मान लेते हैं कि कोई क्लास है, उस क्लास में मान लेते हैं 50 स्टूडेंट हैं, तो कोई स्टूडेंट 40 केजी का है, कोई 45 केजी का है, कोई 50 केजी, कोई 60 केजी। अगर इस टाइप का स्टूडेंट है तो हम क्या करेंगे, सारे स्टूडेंट को हम वेट कर नहीं सकते हैं। वैसे तो सबका किया जा सकता है, लेकिन अगर हमें ऐसे रैंडमली निकालना हो, वेट निकालना हो, तो हम उस स्टूडेंट को मा-, मानेंगे, आइडियल माना जाएगा जिसका वेट ना तो सबसे कम हो ना तो वेट सबसे ज़्यादा हो, और जिसको आसानी से वेट किया जा सके। तो एक मतलब मीडियम टाइप का स्टूडेंट का वेट करेंगे, फिर उससे कंपेयर स्टूडेंट का हम वेट आसानी से निकाल सकते हैं। तो बच्चों एटॉमिक वेट का कॉन्सेप्ट यहीं से आया। तो क्या है एटॉमिक वेट? एटॉमिक वेट को डिफाइन, मैक्सिमम स्टूडेंट तो एटॉमिक वेट का डिफिनेशन ही नहीं बता पाते हैं। तो आज आपको एटॉमिक वेट का डिफिनेशन कभी भूलने वाला नहीं, मैं सिंपल वे में बहुत लिखवाने वाला हूं। एटॉमिक वेट होता क्या है? एटॉमिक वेट एक नंबर है जो हमें ये बताता है बच्चों कि कोई भी एटम वन बाई ट्वेल्थ है into weight of one carbon atom के कितना टाइम हैवियर है। मतलब ये सिक्स कार्बन ट्वेल्व को आइडियल मान लिया गया और इसका वेट किया गया, इसके वेट से किसी अदर एटम के वेट को कंपेयर करके जो एटम, जो नंबर आया उसी को एटॉमिक वेट माना गया, एटॉमिक मास माना गया। तो आप लिखेंगे बच्चों it is It is a number, it is a number which tells us, which tells us how many, how many time of, how many time of atom, atom of element, how many time of atom of element is heavier, is heavier than one by twelfth, carbon का बारहवां भाग, one by twelve, one by twelve, one by twelve क्यों? क्योंकि कार्बन का एटॉमिक वेट ट्वेल्व होता, one by twelve into weight of one atom, one atom of C six H twelve, C, C six, six क्या है? एटॉमिक नंबर, ट्वेल्व क्या है? एटॉमिक मास नंबर है, ट्वेल्व मास नंबर है। तो मतलब अब अगर एक एटम कार्बन सिक्स कार्बन ट्वेल्व को ले लिया जाए, जैसे कार्बन के तीन आइसोटोप होते हैं, कार्बन ट्वेल्व, कार्बन थर्टीन, कार्बन फोर्टीन, तो कार्बन का अगर ये आइसोटोप हम ले लें और इसको वन बाई ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर दें, तो जितना मतलब इसके एटम से जितना टाइम हैवियर कोई भी एलिमेंट होगा, जिस नंबर से रिप्रेजेंट करेंगे बच्चों, उसी को हम बोलेंगे एटॉमिक मास, एटॉमिक वेट। तो सिंपली आप कह सकते हो it is number which tells us, या एक नंबर है जो हमें बताता है how many times of atom of element is heavier than one by twelfth into weight of one carbon atom. बहुत ही सिंपल डेफिनेशन बच्चों है। प्रिंस यादव आ चुके हैं, Dev Mishra, Prince Yadav good morning. समझ में आ रहा बच्चों? कमेंट करके बताइए। Atomic mass, it is number which tells us how many times of atom of element is heavier than one by twelfth into weight of one carbon atom. जैसे इस कार्बन एटम का वेट अगर पता चल गया तो इसी के वेट से अदर एलिमेंट को कंपेयर करके जिस नंबर के द्वारा हम फाइंड किए जिस नंबर को, उसी को एटॉमिक मास बोल दिया गया। ठीक है, अब देखो एटॉमिक, एटॉमिक वेट, मैं शॉर्टकट में ए टी वी टी लिख रहा हूं, मतलब atomic weight. Atomic weight equal to होता है weight of atom of element, weight of atom of element divide by weight of atom of element, weight of atom of element divide by one by twelfth into weight of one atom, of six carbon twelve. आप ये फार्मूला याद रखोगे। एटॉमिक वेट इक्वल टू बच्चों होता है weight of atom of element divide by one by twelfth into weight of one atom of six carbon twelve. अच्छा, इसको ऐसे भी माना गया one A M U atomic mass unit full form होगा। One A M U atomic mass unit, ये वेट का यूनिट होता है। जैसे वेट का यूनिट होता है किलोग्राम, ग्राम, तो वैसे एटॉमिक मास यूनिट सबसे छोटा यूनिट है। अब क्यों सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट यूज किया गया है? क्योंकि एटम तो सबसे स्मॉलेस्ट है, तो एटम को किलोग्राम में तो वेट नहीं किया जा सकता है ना। एटम को अगर ग्राम में वेट करेंगे तभी थोड़ा एवरेज होगा, लेकिन सबसे छोटी यूनिट होता है वेट का एटॉमिक मास यूनिट। तो one atomic mass unit equal to होता है बच्चों one by twelfth, one by twelfth into weight of, weight of one atom, weight of one atom of six carbon twelve. One M U बराबर इतना होता है बच्चों। अच्छा ये बताइए, बताइएगा आप ध्यान से देख करके बताइए कि अगर हम इस ट्वेल्व को इधर कर दें तो weight of one carbon atom हमें पता चलेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, ट्वेल्व को हम करेंगे तो ट्वेल्व ए एम यू, तो twelve M U equal to क्या हो जाएगा, वेट ऑफ या mass of one atom, one atom of six carbon twelve. मतलब सिक्स कार्बन ट्वेल्व का अगर एक एटम ले लिया जाए तो उसका जो मास होगा बच्चों वो ट्वेल्व ए एम यू होगा, ट्वेल्व एटॉमिक मास यूनिट होगा। बताइए समझ में आया कि नहीं आया? कमेंट करके बल-, जल्दी से बताइए, यहां तक समझ में आया? बताइए, जल्दी से करिए, कमेंट करिए और बताइए यहां तक समझ में आया कि नहीं आया। अब ये आपको पता होना चाहिए। अब देखिए कुछ मैं कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, फिर न्यूमेरिकल आपसे मैं कराऊंगा। देखिए अब जो एटो-, एटॉमिक वेट है, एटॉमिक वेट यानी वेट है, तो अब एटॉमिक वेट यानी एटम को अगर वेट किया जाए तो क्या किलोग्राम में वेट करना उचित होगा? नो। क्यों? क्योंकि एटम तो बहुत छोटा पार्टिकल्स है। क्या एटम को टन में वेट करें? नो, टन तो बहुत भारी यूनिट हो गया। एटम को ग्राम में अगर करें तब भी सुटेबल है, एवरेज होगा। एटम को अगर एटॉमिक मास यूनिट में अगर मेजर करें तब भी सही है, क्योंकि एटम तो सबसे छोटा पार्टिकल्स होता है बच्चों अगर देखा जाए।
तो अब अगर हम बात करें, देखो एटॉमिक यूनिट, एटॉमिक वेट का यूनिट की अगर हम बात करें तो यहाँ दो यूनिट जनरेट हो रहा है। अगर देखा जाए कॉमनली देखें अगर, तो एटॉमिक वेट का दो यूनिट सुटेबल होगा हमारे लिए। एक होगा atomic mass unit and second is gram. एक मैं यूज करूंगा एटॉमिक मास यूनिट और सेकंड मैं यूज करूंगा ग्राम। ये दो यूनिट हमारे पास होगा। अच्छा, इसका अगर फुल फॉर्म लिखें बच्चों तो एटॉमिक, एटॉमिक मास यूनिट और ग्राम, ग्राम को हम और लिख सकते हैं ऐसे, gram, gram atomic, atomic weight, gram atomic weight भी बोलते हैं बच्चों, ग्राम एटॉमिक वेट भी बोलते हैं। अच्छा, एटॉमिक मास यूनिट मतलब एएमयू कब यूज करेंगे? एक एटम का अगर वेट होगा तो एएमयू बोला जाएगा बच्चों। जैसे देखो one atom weight of one carbon atom, एक कार्बन एटम का वेट है तो एएमयू में आया है। तो अगर एएमयू टर्म यूज किया गया मतलब वन, वन एटम की बात हो रही है तो एटॉमिक मास यूनिट मतलब एएमयू। ये क्या बताता है? ये बताएगा weight of one atom. One atom का अगर वेट हमें करना है तो एएमयू बोला जाएगा। क्यों? क्यों एएमयू में वन एटम का वेट करना हमारे लिए सही है? क्योंकि एटम भाई सबसे छोटा है और सबसे छोटे पार्टिकल्स को सबसे कम वजन है, तो सबसे छोटी यूनिट हम वेट का यूज करेंगे वो क्या है? एएमयू है। बात समझ में आ रहा बच्चों? एस या नो कमेंट करके बताइए, कमेंट करके बताइए। इस समय कौन कौन देख रहा है? प्रिंस यादव, देव मिश्रा, राजेश। देखिए ग्राम एटॉमिक वेट अगर हम देखें बच्चों, ग्राम एटॉमिक वेट का अगर देखें तो इसको शॉर्टकट में मैं लिखूंगा gram atomic weight. G A W भी कभी-कभी बुक में आपके लिखा रहेगा तो आपको समझना है ग्राम एटॉमिक वेट ये लिखा है। ये, ये कितने का वेट होगा बच्चों? ये होता है weight of, weight of one mole. One mole atom का जो वेट बच्चों होगा हम ग्राम यूज करेंगे, क्योंकि ग्राम एटॉमिक मास यूनिट से बड़ा यूनिट है और एक मोल में तो ढेर सारे एटम होंगे, तब हमें जो है सुटेबल यूनिट जो यूज करना है वो क्या यूज करना है? ग्राम। अब वन मोल एटम का जो वेट होगा वो ग्राम में, वन एटम का जो वेट होगा वो एएमयू में। तो अगर हम मोल को नंबर में बदल लें बच्चों तो इसी को मैं स-, कह सकता हूं weight of six point zero two two into ten to the power twenty three atom.
एटम। मतलब चाहे वन मोल बोला जाए, चाहे six point zero two two into ten to power twenty three बोला जाए, बात एक ही है। मतलब इतने एटम का जो वेट होगा बच्चों, हम किसमें बोलेंगे? ग्राम में बोलेंगे। और अगर वन एटम का वेट होगा तो उसको हम किसमें मेजर करते हैं? सुटेबल कौन सा रहेगा? एएमयू। ऐसा नहीं है कि उसको मेजर ही नहीं किया, मेजर किया जा सकता है, लेकिन बहुत छोटा नंबर आएगा। लेकिन जो सुटेबल होता है उसको हमें ध्यान देना है। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। जैसे अब इंटरेस्टिंग देखिए, जैसे मैं एक, जैसे अगर आपसे कहें, अगर आपसे कहें बच्चों सिक्स कार्बन ट्वेल्व है, सिक्स कार्बन ट्वेल्व है, तो six is atomic number, twelve is mass number. Mass number मतलब उसी को एटॉमिक वेट हम बोलते हैं थोड़े टाइम के लिए। एटॉमिक वेट और मास नंबर में डिफरेंस है, अभी आगे आज मैं आज ही क्लास में क्लियर करता हूं। बहुत से बच्चे जानते हैं यार एटॉमिक मास और वे और मास नंबर दोनों सेम ही है क्या, और कब सेम होगा कब डिफरेंट होगा उसको भी आज आपको समझ में आ जाएगा। बहुत ही कंसेप्चुअल आपको आज क्लियर होने वाला है। देखिए बच्चों, सिक्स कार्बन ट्वेल्व का अगर हम यूनिट देखें तो दो यूनिट आप लिखोगे। पहला नंबर ए एम यू, पहला क्या यूज करोगे? A M U, A M U. तो कितना ए एम यू? अगर हम यहां लिख दें ट्वेल्व ए एम यू और यहां मैं लिख सकता हूं ट्वेल्व ग्राम, चाहे ट्वेल्व एम यू लिखें चाहे ट्वेल्व ग्राम लिखें। तो अगर मैं ट्वेल्व ए एम यू लिखा, इसका मतलब ये हुआ बच्चों weight of, weight of one carbon atom, weight of one carbon atom, एक कार्बन एटम अगर ले लिया जाए बच्चों तो उसका वेट एएमयू में कितना होगा? ट्वेल्व एएमयू होगा। और अगर ट्वेल्व ग्राम है, इसका मतलब बच्चों हुआ weight of one mole, one mole carbon atom, एक मोल कार्बन एटम का जो वेट होगा बच्चों उसको हम ट्वेल्व ग्राम बोलेंगे। ऐसे ही इसको और क्या बोल सकते हैं, इसको बच्चों हम बोल सकते हैं weight of six point zero two two into ten to the power twenty three atom, carbon atom, carbon atom, यानी six point zero two three into twenty three carbon atom का जो वेट होगा वो ट्वेल्व ग्राम होगा। एस या नो, समझ में आया कि नहीं आया? श्रद्धा शुक्ला, प्रिंस यादव कमेंट करके बताइए। गुड मॉर्निंग, समझ में आया कि नहीं आया बताइए।
Weight of one mole 12 gram, weight of 6.023 into ten power twenty three carbon atom 12 gram, weight of one carbon atom अगर होगा तो 12 एएमयू हम बोलते हैं। चलिए एक एग्जांपल मैं और लेता हूं, इसका एक स्क्रीनशॉट आप लीजिए और इसको नोट्स भी बनाते रहिए। लॉकडाउन में आपका मैक्सिमम मैं कवर कराने की कोशिश करूंगा जिससे आपका लॉस ना हो, आप घर बैठ करके अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। तो अगला बच्चों मैं कौन सा अगला एग्जाम्पल एक और मैं लेता हूं। देखिए अगला एग्जाम्पल, जैसे अगर बात किया जाए, जैसे बात करें बच्चों एट ऑक्सीजन सिक्सटीन, अब बताइए अगर मैं एएमयू लिखूं तो लिख सकता हूं सिक्सटीन एएमयू और मैं लिख सकता हूं सिक्सटीन ग्राम क्योंकि ऊपर सिक्सटीन है। अच्छा सिक्सटीन एएमयू का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ weight of one oxygen atom, एक ऑक्सीजन एटम का जो वेट होगा बच्चों वो सिक्सटीन एएमयू होगा। ऐसे ही weight of, weight of one mole, one mole oxygen, one mole oxygen atom, one mole oxygen atom का जो वेट होगा बच्चों सिक्सटीन ग्राम होगा, होगा कि नहीं होगा बताइए? सिक्सटीन ग्राम। अगर इसी को ऐसे भी तो बच्चों बोल सकते हैं weight of six point zero two two into ten to the power twenty three oxygen atom, oxygen atom का जो वेट होगा बच्चों वो सिक्सटीन ग्राम होगा। कोई दिक्कत, कोई डाउट? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया। अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, देखिए क्या क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल है बच्चों, फाइंड आउट, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, find out, find out the number of, number of helium atom, find out the number of helium atom in first hundred AMU, hundred AMU में कितना हीलियम एटम होगा, and second is helium atom, hundred gram और हंड्रेड एएमयू में कितना हीलियम एटम होगा, ये हमें फाइंड करना होगा। बात समझ में आया बच्चों, कोई दिक्कत? चलिए नहीं, आगे बढ़ते हैं। अगर हम सॉल्व करें तो हीलियम है। हीलियम एटम का अगर रिप्रेजेंटेशन हम लोग देखें, नाइन्थ क्लास में पढ़ चुके हैं, two H E four helium होता है। Two is atomic number, four is mass number, और मास नंबर थोड़े टाइम के लिए एटॉमिक वेट के बराबर हो जाएगा। ठीक है, जब कब होगा, जब कोई भी एलिमेंट आइसोटॉपिक फॉर्म में ना एग्जिस्ट करे तो एटॉमिक वेट और एटॉमिक मास नंबर दोनों सेम होंगे। ठीक है, तो चलो अगर इसका मैं देखूं तो इसका मतलब फोर एम यू, और इसी को मैं लिख सकता हूं क्या बच्चों, लिख सकता हूं four gram, four M U and four gram लिख सकते हैं कि नहीं। अब इसका मतलब क्या हुआ, four M U, four M U का मतलब हुआ बच्चों weight of one helium atom, one helium atom का जो वेट होगा बच्चों वो फोर एम यू होगा। वन हीलियम एटम का जो वेट होगा बच्चों वो फोर एम यू होगा। समझ में आ रहा है। और अगर फोर ग्राम की बात करें बच्चों, इसका मतलब weight of, weight of one mole, one mole helium atom, one mole helium atom का जो वेट है वो फोर ग्राम होगा, या इसी को लिख सकते हैं weight of six point zero two two into ten to the power twenty three helium atom. इसका मतलब यही हुआ कि अगर six point zero two three into ten to the power twenty three helium atom का वेट अगर दें तो फोर ग्राम होगा, इतने का वेट फोर ग्राम होगा। तो अब ये बताइए बच्चों, अब इस क्वेश्चन को ऐसे ये बताइए, four M U helium contain, contain कितना एटम कंटेन कर रहा है, one helium atom. Four M U helium atom contain one helium atom. तो बताओ आप one M U helium contain, contain कितना, वन बाई क्या करोगे, four into one, unitary method लगा दो, इसी को बोलते हैं मेथड, इसी को क्या बोलते हैं यूनिट। तो one M U one by four कर दो इंटू वन हीलियम एटम। लेकिन आपसे क्या एम यू में कितना हीलियम एटम होगा, अब आप बताओ इंटू हंड्रेड और इसको सॉल्व करोगे तो twenty five helium atom, twenty five helium atom आ जाएगा। बात समझ में आ रहा है कि नहीं बच्चों? तो अगर हंड्रेड एम यू हीलियम है तो कितने एटम होंगे, ट्वेंटी फाइव एटम होंगे। अरे भाई जब फोर एम यू में वन एटम तो हंड्रेड एम यू में ट्वेंटी फाइव आएगा कि नहीं आया? यूनिटरी मेथड लगा दीजिए, आसानी से आंसर मिलेगा।
ठीक है बच्चों, अगला आप लोग सॉल्व कर सकते हैं कि नहीं बताइए। 100 ग्राम हीलियम में कितना होगा, तो इसको भी आप सॉल्व कर सकते हैं, बताइए कैसे सॉल्व करेंगे। अच्छा ये बताओ, ये बताइए आप, four gram, four gram helium atom contain, helium atom contain कितना, six point zero two two into ten to the power twenty three helium atom. अरे भाई 4 ग्राम कितना एटम रखा था है, 1 मोल, ग्राम है तो मोल, मोल की बात करेंगे, एमयू है तो एटम, 1 एटम की बात करेंगे, इतना हीलियम एटम। तो ये बता दो 1 ग्राम हीलियम एटम कंटेन करेगा, कंटेन कितना, six point zero two two into ten to the power twenty three divide कर दो 4 इंटू 1, यही तो करेंगे। अच्छा ये बताओ, आपसे कहा जा रहा है कि 100 ग्राम हीलियम में कितना हीलियम एटम होगा, तो 100 ग्राम हीलियम एटम कंटेन, कंटेन क्या करोगे, six point zero two two into ten to the power twenty three divide by four into कर दो 100 इक्वल टू सॉल्व करोगे तो twenty five into six point zero two two into ten to the power twenty three helium atom. This is a answer, आपका ये आंसर आ चुका है। बात समझ में आया बच्चों? यहां तक कितने लोग समझ गए हैं बताइएगा, कमेंट करके बताइए यहां तक कितने लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है, कितने लोगों का कॉन्सेप्ट यहां तक क्लियर हो चुका है। चलिए एक क्वेश्चन मैं आपको और दे रहा हूं और आप सॉल्व करके बताइए। अगला न्यूमेरिकल देखिए, नेक्स्ट न्यूमेरिकल है आपके लिए, फाइंड आउट। नेक्स्ट न्यूमेरिकल है, देखते हैं कितने लोग कर पाते हैं बच्चों। Find out, find out number of nitrogen atom, number of nitrogen atom in following, number of nitrogen atom in following. First is 70 AMU and second 70 gram. 70 AMU nitrogen में कितने नाइट्रोजन एटम होंगे और 70 ग्राम नाइट्रोजन में कितने नाइट्रोजन एटम होंगे, कितने लोग समझ जा, कर पाएंगे इसको बताइए।
कितने लोग इस क्वेश्चन को कर सकते हैं? चलिए मैं सॉल्व करके दिखा रहा हूं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग क्या करेंगे, नाइट्रोजन का रिप्रेजेंटेशन लिखेंगे, सेवन नाइट्रोजन फोर्टीन, ये नाइन्थ में हमें पढ़ाया गया है, ठीक है। अब इसको हम क्या करेंगे, एम यू और ग्राम में लिखेंगे, तो fourteen A M U and fourteen gram लिख लिया। फोर्टीन ए एम यू मतलब क्या हुआ, weight of one nitrogen atom, एक नाइट्रोजन एटम का जो वेट होगा फोर्टीन ए एम यू होगा। तो ये बता दो फोर्टीन ग्राम कितने का होगा, तो weight of six point zero two three one mole यानी six point zero two two या two three into ten to the power twenty three nitrogen atom. ये तो बेसिक कॉन्सेप्ट हमें पता है, अब इसको अप्लाई करेंगे। ये बताइए बच्चों, fourteen A M U, fourteen A M U nitrogen contain, fourteen A M U nitrogen contain कितना, one nitrogen atom. Fourteen M U nitrogen atom में वन नाइट्रोजन एटम है, तो ये बताओ one A M U nitrogen atom contain one by fourteen into one nitrogen atom होगा। और आपसे कहा जा रहा है सेवेंटी ए एम यू में बता दो, तो seventy M U, seventy A M U nitrogen contain one by fourteen into seventy, तो आ जाएगा फाइव एट नाइट्रोजन एटम। कितना नाइट्रोजन एटम हो जाएगा, फाइव नाइट्रोजन एटम। बात समझ में आया कि नहीं बताइए, कितने लोगों को समझ में आ गया? चलिए अगला, इसका बी पार्ट हम लोग करते हैं। बी पार्ट क्या है? बी पार्ट आपसे कहा जा रहा बच्चों सेवेंटी ग्राम में कितना नाइट्रोजन एटम होगा, तो क्या करेंगे, सेवेंटी ग्राम निकालना है, तो ये बताओ फोर्टीन ग्राम नाइट्रोजन कंटेन कितना nitrogen atom, six point zero two two into ten to the power twenty three nitrogen atom. Fourteen gram nitrogen में इतना नाइट्रोजन एटम है, six point zero two two into ten power twenty three nitrogen atom. तो वन ग्राम में कितना होगा, one gram nitrogen contain Six point zero two two into ten to the power twenty three divide by fourteen into one nitrogen atom. तो क्वेश्चन इज सेवेंटी ग्राम में कितना होगा, how many number of atom, nitrogen atom. तो क्या करेंगे आप, तो seventy gram nitrogen contain, contain six point zero two two into ten to the power twenty three divide by fourteen into seventy cut जाएगा, तो answer is five into six point zero two two into ten to the power twenty three nitrogen atom. This is your answer. बात समझ में आया बच्चों? कोई डाउट्स, कोई प्रॉब्लम बताइए, किसी को कोई प्रॉब्लम? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। अब कुछ पॉइंट हम लिखते हैं, एडिशनल पॉइंट लिखते हैं, नोट करके नोट लिख लीजिए। If, if element, if element not, not exist in isotopic, isotopic form है, अगर कोई भी एलिमेंट आइसोटोपिक फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, देन, देन क्या होगा, एटॉमिक वेट इक्वल टू हो जाएगा मास नंबर। अगर कोई एटम आइसोटोपिक फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं कर रहा है तो उस एटम का जो एटॉमिक वेट होगा वही एटॉमिक मास नंबर हो जाएगा, दोनों बराबर होंगे। जैसा कि आपको पता है mass number A equal to proton plus neutron, mass number A equal to proton plus neutron. और ए क्या है, ये हमेशा होल नंबर में होगा, होल नंबर में होगा, कभी फ्रैक्शन में नहीं हो सकता। मास नंबर कभी भी फ्रैक्शन में नहीं हो सकता है। व्हाई, क्या रीजन है? क्योंकि mass number number of proton और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होता है। और क्या प्रोटॉन न्यूट्रॉन की संख्या नंबर में होगा? क्या आधा प्रोटॉन हो सकता है? क्या आधा न्यूट्रॉन हो सकता है? नो। तो इस वजह से मास नंबर, मास नंबर ये है, मास नंबर कभी भी फ्रैक्शन में नहीं हो सकता, हमेशा होल नंबर में होगा। तो एटॉमिक वेट तभी होल नंबर में होगा जब वो मास नंबर के बराबर हो, और मास नंबर के बराबर तभी होगा जब एलिमेंट अपने आइसोटोपिक फॉर्म में एग्जिस्ट ना करे। बहुत ही कॉन्सेप्चुअल बात हो रही है बच्चों, मैक्सिमम स्टूडेंट यही नहीं समझ पाते हैं कि एटॉमिक वेट और मास नंबर अलग-अलग है कि सेम ही है। तो सेम भी हो सकता है, अलग भी हो सकता है। कंडीशन है कि अगर एलिमेंट एटॉमिक फॉर्म में अगर एग्जिस्ट कर रहा है तब तो सेम नहीं हो सकता, अगर नहीं कर रहा है तो एटॉमिक वेट और मास नंबर दोनों सेम हो सकते हैं। तो एक पॉइंट और लिखिएगा बच्चों, if, if element, element exist, exist in isotopic, isotopic form, isotopic form, तब क्या अगर एलिमेंट आइसोटोपिक फॉर्म में एग्जिस्ट करता है तो उसका एवरेज, एवरेज एटॉमिक वेट निकालते हैं। क्या निकालते हैं? एवरेज एटॉमिक वेट निकालते हैं। अगर कोई भी एलिमेंट बच्चों आइसोटोपिक फॉर्म में एग्जिस्ट करता है तो उसका एवरेज एटॉमिक वेट निकालेंगे, और अगर आइसोटोपिक फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं कर रहा है तो वो होल नंबर में मास नंबर के बराबर उसका एटॉमिक वेट होगा। बात समझ में आया बच्चों? अब देखिए एक कॉन्सेप्ट मैं आपको बताने वाला हूं। जैसे मान लेते हैं बच्चों, एक कॉन्सेप्ट हमारे सामने है, जैसे मान लेते हैं कोई भी सब्सटेंस है, मान लेते हैं जिसका मास यम है और उसके तीन आइसोटोप हैं। बहुत इंपॉर्टेंट, आईआईटी जेई में यहाँ से न्यूमेरिकल आता है, आईआईटी में यहाँ से क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ध्यान देना। कोई भी एलिमेंट है जिसका मान लेते हैं एटॉमिक मास यम है, उसके तीन आइसोटोप अगर हैं, आइसोटोप मान लेते हैं तीन है, तो एक का एटॉमिक मास हो जाएगा एम वन, दूसरे का एम टू एंड तीसरे का एम थ्री। अब तीन फॉर्म में अगर वो पाया जा रहा है आइसोटोपिक फॉर्म में, तो तीनों नेचर में अलग-अलग परसेंटेज में पाए जाएँगे। तो नेचर में एग्जिस्टेंस अगर देखा जाए, मान लेते हैं M one X one amount पाया जा रहा है नेचर में, एम टू का जो एग्जिस्टेंस है एक्स टू है और एम थ्री का एग्जिस्टेंस एक्स थ्री है। तो एवरेज एटॉमिक वेट जो फार्मूला बना बच्चों, average atomic weight equal to M one X one plus M two X two plus M three X three X three divide by X one plus X two plus X three. तो आप इस तरीके से एवरेज एटॉमिक वेट कैलकुलेट कर सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही इम्पॉर्टेंट। आपको बच्चों ये कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। जब तक आपको ये कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा आप आसानी से न्यूमेरिकल नहीं लगा पाओगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग है बच्चों, एवरेज एटॉमिक वेट आप आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है।
ये फार्मूला आपको याद रखना, ये आईआईटी जेई में क्वेश्चन यहाँ से आ चुका है कई बार। तो हम आगे बढ़ते हैं। नोट एक मैं लिखवाऊंगा, उसके बाद आपको न्यूमेरिकल कराना, करना है। एक नोट मैं लिखने जा रहा हूं, इंपॉर्टेंट है बच्चों। नोट ये है कि मास नंबर, मास नंबर यानी A equal to proton plus neutron, A equal to proton plus neutron is always, is always in whole number, is always in whole number, whole number, while, while atomic, atomic weight may be, may be in fraction. Atomic weight fraction में हो सकता है, लेकिन मास नंबर हमेशा होल नंबर में ही होगा। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है बच्चों, आपको पता होना चाहिए। ठीक है बच्चों, इतना कंसेप्चुअल आपको जल्दी मिलने वाला नहीं है, बुक से समझ नहीं पाओगे। और यही टॉपिक आप किसी का वीडियो देखिए, यूट्यूब पर सर्च करिए, तब आपको क्वालिटी पता चलेगा। तो बच्चों इस पर हम लोग न्यूमेरिकल करते हैं, न्यूमेरिकल देखते हैं कितने लोग इसका न्यूमेरिकल सॉल्व कर पाते हैं। देखिए न्यूमेरिकल है, इस पर न्यूमेरिकल हम करेंगे बच्चों। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, two element, two element of chlorine, chlorine के दो एलिमेंट हैं, 17 chlorine 35 and 17 chlorine 37, 37 are present, are present in the, in the ratio of three is to one, three is to one के रेशियो में नेचर में पाए जा रहे हैं। Nature three is to one ratio by volume, by volume in the, in the nature, in the nature the average, average atomic weight of chlorine is, average atomic weight of chlorine is, first option बच्चों 35 and second option 37, first option 35, second option 37, third option 36 and fourth option 35.5। बताइए, चार ऑप्शन दे दिया गया है, तो इसको हमें सॉल्व करना होगा।
तो हम क्या करेंगे, देख रहे हैं हमारे पास दो एटम है, एक सेवनटीन क्लोरीन थर्टी फाइव है और सेकंड सेवनटीन क्लोरीन थर्टी सेवन है, दो आइसोटोप हैं। तो अब यहाँ यम वन बच्चों, यम वन थर्टी फाइव है, ऊपर वाला एटॉमिक मास या मास नंबर, और M two equal to thirty seven और थ्री इज टू वन के रेशियो में अगर है तो इसका मतलब X one equal to three and X two equal to one. तो रख दो average atomic weight equal to आपको पता है M one X one plus M two X two divide by X one plus X two. तो यम वन कितना है थर्टी फाइव, एक्स वन कितना थ्री प्लस एम टू कितना thirty seven into one divide by three plus one, और इसको सॉल्व करोगे तो थर्टी फाइव पॉइंट फाइव आंसर। तो कौन ऑप्शन सही है? डी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। तो बच्चों उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। कोई दिक्कत है या नहीं, मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ, इसका आंसर आप सॉल्व करके दिखाओगे। मैं न्यूमेरिकल लिख रहा हूँ जो जेई में आया हुआ है, देखते हैं कितने लोग इस न्यूमेरिकल को कर पाते हैं। अगला न्यूमेरिकल है बच्चों, लिखिएगा। अगला न्यूमेरिकल है the relative, the relative abundance, relative abundance, the relative abundance of two isotope, of two isotope of atomic weight, atomic weight 85 and, and 87 is 75% and 25%, यानी थ्री टू वन के रेशियो में भी है 75 यानी 25% respectively, respectively the, the average atomic weight of element, element का एवरेज एटॉमिक वेट क्या होगा? तो फर्स्ट ऑप्शन दिया है क्वेश्चन में 75.5, सेकंड ऑप्शन दिया है 85.5 एंड थर्ड ऑप्शन दिया बच्चों 40 एंड डी ऑप्शन दिया है बच्चों 86। आपको ये बताना है इसमें कौन सा ऑप्शन सही है। तो आप निकाल सकते हो बच्चों, कैलकुलेशन तो कर ही लेते हो। यहाँ यम वन कितना है, यम वन है 85, एम टू कितना है 87, एक्स वन कितना है 75, एक्स टू कितना है 25। रख दो, आसानी से आंसर ला सकते हो। Average atomic weight, equal to M one यानी एट्टी फाइव, एक्स वन मतलब seventy five, eighty five into seventy five और plus M two eighty seven, उसके बाद ट्वेंटी फाइव डिवाइड कर दो कितने से, seventy five plus twenty five, solve करोगे बच्चों तो एट्टी फाइव पॉइंट फाइव आंसर। तो कौन ऑप्शन सही है? ऑप्शन बी इज करेक्ट। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन मैं दे रहा हूं, ये जेई में आ चुका है, आईआईटी जेई में अगला क्वेश्चन आया हुआ है। देखते हैं कितने लोग इसको सॉल्व कर पाते हैं। नोट्स में आप लोग ऐड करते चलिए, इफेक्टिव नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूं। चलिए अगला न्यूमेरिकल, अगला न्यूमेरिकल बच्चों है given that, given that the abundance, given that the abundance of isotope, isotope F E fifty four, F E fifty seven, fifty six है ये, एंड एफ ई फिफ्टी सेवन, तीन isotope fifty four, fifty six, fifty seven are five percent, ninety percent and five percent respectively, and five percent respectively. The average, the average atomic weight of iron is, ये आईआईटी में आ चुका है बच्चों, देखते हैं कितने लोग इसको सॉल्व कर पाते हैं। फर्स्ट ऑप्शन इसने दे दिया है 55.85, सेकंड ऑप्शन बच्चों दिया है 55.95, थर्ड ऑप्शन दिया हुआ है 55.75 एंड फोर्थ ऑप्शन है 56.05। तो आपको यहाँ सॉल्व करके दिखाना होगा। चलो तीन आइसोटोप हैं तो यम वन मान लेते हैं 54, यम टू मान लेते हैं 56 दिया है और एम थ्री लेंगे 57। ये तो गिवन है ना, ये तो क्वेश्चन में दिया ही है। अब बताओ एक्स वन कितना, एक्स वन ले लो ninety percent, sorry five percent, five percent, X two कितना ninety percent and X three कितना फाइव परसेंट। रख दो, रखोगे आंसर मिलेगा। तो क्या कैसे सॉल्व करोगे, average atomic weight equal to M one मतलब fifty four into X one five plus M two fifty six into X two ninety plus M three fifty seven into five divide by five plus ninety plus five. Solve करोगे बच्चों तो आंसर आ जाएगा fifty five point nine five. This is a your answer. तो बच्चों कौन सा ऑप्शन सही है? बी। तो ये इस टाइप के क्वेश्चन आईआईटी जेई और नीट में बार बार आते रहते हैं। तो उम्मीद करते हैं बच्चों आपको समझ में आया होगा। अब इसके बाद मैं ट्वेल्थ का क्लास लेने जा रहा हूँ, उसके बाद हम लोग कल फिर कंटिन्यू करेंगे। Okay, thank you.